हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं एस एन शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे ba third year के स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। जी हाँ, जो भी हमारे ba third year के प्यारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। उनके सेकंड पेपर के बारे में चर्चा की जाएगी दोस्तों। जी हाँ, ba third year के सेकंड पेपर के बारे में चर्चा की जा रही है इस वीडियो में। और इसमें महत्वपूर्ण जो स्टेंजाज हैं जिनका explanation रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट के साथ लिखने के लिए आता है, उन्हीं के बारे में चर्चा की जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आ रहा था कि सर explanation के लिए नहीं आते हैं स्टेंजा, तो बिल्कुल आते हैं। आपके, आपने मॉडल पेपर में देखा होगा, जो उसके प्रीवियस ईयर के पेपर जो अपलोड किए गए थे 2018 के, 2020 के, 2019 के, तो इन सारे पेपर्स में आपने देखा होगा कि स्टेंजा आता है। सारे टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं उसमें आता है स्टेंजा, जिसका रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और उसके साथ साथ explanation लिखना होता है। तो जो कुछ महत्वपूर्ण स्टेंजाज इसके पहले वीडियो अपलोड किया गया है, इस वीडियो में भी आप देख लीजिए, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होंगे, उनका explanation आप समझ लीजिए कि कैसे explanation लिखते हैं, कैसे रेफरेंस और कैसे कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट लिखते हैं। तो फटाफट वीडियो को देख लीजिए दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट स्टेंजाज इस वीडियो में इंक्लूड किए गए हैं जो आपकी परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। और जो भी हमारे स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन फटाफट आपको मिलती रहे। और चैनल और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। जी हाँ, लाइक ज़रूर करें दोस्तों वीडियो को। लाइक करने से आपका कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस एक बार उंगली या प्रेस करनी रहती है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों और देखते हैं कि कौन से इम्पोर्टेंट स्टेंजाज हैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। तो पहला स्टेंजा देखते हैं दोस्तों कि क्या दिया गया है। लिखा है, whose woods these are I think I know, his house is in the village, though he will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. जी हाँ, ये स्टेंजा अब इसको पढ़ के आपको क्या बताना होगा, रेफरेंस बताना होगा। जी हाँ, रेफरेंस नीचे दिया गया है, हेडिंग दी गई है रेफरेंस की। इसमें क्या लिखना होता है दोस्तों, आपको बताया गया है कि रेफरेंस में क्या लिखना होता है कि ये स्टेंजा किस, आपकी किस पोएम से सेलेक्टेड है, यानी किस पोएम से लिया गया है, और इसके कंपोजर अर्थात इसके रचनाकार कौन है, यानी इनके जो रचनाकार हैं उनका नाम लिखना है। तो रेफरेंस में यही लिखा जाता है दोस्तों, these are the opening lines of the poem, यानी अब ये ओपनिंग लाइन है तो इस तरह से लिखा हुआ है कि these are the opening lines of the poem, ये पोएम की ओपनिंग लाइन है। Stopping by woods on a snowy evening, यानी ये पोएम का नाम है। जी हाँ, किस पोएम से ली गई है, stopping by woods on a snowy evening, इस पोएम से ली गई है, उसकी ओपनिंग लाइन है। कंपोज्ड बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट, जी हाँ, रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा ये रचित पोएम है। कौन सी poem? Stopping by Woods on a snowy evening. जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है दोस्तों आपके लिए। इसको आप पहले के प्रीवियस ईयर्स में भी या इंटर में शायद पढ़ चुके होंगे, तो ये पोएम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं कॉन्टेक्स्ट में। कॉन्टेक्स्ट में आपको बताया गया है कि किस चीज़ का प्रसंग जो है, किसके बारे में कविता कही जा रही है, उसका मेन थीम क्या है, इसी के बारे में लिखा जाता है। तो कॉन्टेक्स्ट में देखिए क्या लिखा हुआ है कि the poet is a traveller. जी हाँ, पोएट क्या है, एक यात्री है। इस पोएम में रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने खुद को एक यात्री के रूप में प्रेजेंट किया है। तो ट्रेवलर क्या, मतलब पोएट क्या है, एक यात्री है। Who goes on his journey on horse back. जी हाँ, वो अपनी यात्रा पर किससे जाते हैं, घोड़े से जाते हैं। जी हाँ, घोड़े की सवारी करके वो जाते हैं। He is allured to see the beauty of the beauty of nature and wants to suspend his journey for some time. यानी वो ब्यूटी ऑफ the nature यानी प्रकृति की सुंदरता को टू सी अर्थात देख करके क्या होते हैं, वो थोड़ा भ्रमित हो जाते हैं या आकर्षित हो जाते हैं। And wants to suspend his journey, और अपनी यात्रा को फॉर सम टाइम यानी कुछ समय के लिए रोक देना चाहते हैं। यानी वो प्रकृति की सुंदरता को देख करके थोड़ा आकर्षित होते हैं, थोड़ा भ्रमित होते हैं और इस तरह से वो अपनी यात्रा को थोड़ा रोकना चाहते हैं। तो ये कॉन्टेक्स्ट में हो गया, यानी इसी बात के बारे में बताई जा रही है। अब इस पोएम का जो है, इस लाइन का जो मेन अर्थ है उसको explanation में लिखा जाता है। अब देखिए आप कि explanation में क्या चीज़ लिखा गया है, किस तरह से आप उसको एक्सप्लेन करेंगे, उसका मेन अर्थ लिखेंगे। तो explanation में देखिए क्या लिखा हुआ है व्याख्या में। In these lines the poet says that during his journey, यानी इन लाइनों में कवि बताता है कि ड्यूरिंग his journey यानी उसकी यात्रा के दरमियान he arrives at a beautiful area, यानी वो एक सुंदर एरिया पर, सुंदर क्षेत्र में पहुंचता है। He thinks that he knows the man who owns this beautiful tract of land, यानी वो सोचता है कि he knows, वो जानता है the man, उस आदमी को, who own this beautiful tract of land, यानी इस जो सुंदर भूमि है, इस परिदृश्य के मालिक को वो जानता है, अर्थात उसे ऐसा लगता है कि इस भूमि का जो मालिक है, इस क्षेत्र का जो मालिक है, ऑनर जो है, उसको वो जानता है, उससे परिचित है। The owner of this beautiful place, यानी उस ब्यूटीफुल स्थान का, सुंदर स्थान का जो ऑनर है, lives in a village close to the this land, यानी इसी भूमि के करीब में, बगल में एक गांव में रहता है। यानी उस भूमि का मालिक जो है, इस क्षेत्र का मालिक जो है, इसी क्षेत्र से रिलेटेड, इसी ब्यूटीफुल प्लेस से रिलेटेड बगल में ही एक गांव है, उसी में रहता है। The owner of this land will not like that, यानी ऑनर इस बात को पसंद नहीं करता है, नहीं चाहता, चाहेगा दैट माने कि the poet should stop his journey, कि पोएट का भी जो है अपनी यात्रा को रोक दे। अब्रप्टली एकाएक at the beautiful sight of this natural background, यानी इस नेचुरल बैकग्राउंड के मतलब जो प्राकृतिक परिदृश्य है वहाँ, तो उसको देख करके, सुंदर दृश्य को देख करके एकाएक कभी अपनी यात्रा को रोक दे, तो ये बात वो नहीं चाहेगा, अर्थात ऑनर नहीं चाहेगा, ऑनर को ये बात पसंद नहीं आएगी। तो ये दोस्तों उसका अर्थ हो गया, उस पोएम का explanation हो गया, जो स्टेंजा दिया गया था उसका explanation में हो गया। तो ऐसे ही दोस्तों इसको आप पढ़ लीजिए, दो तीन बार आप वीडियो को देखेंगे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। हिंदी में समझ करके आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करके इसको लिख सकते हैं आसानी से। नोट में देखिए उसके बाद लास्ट में क्या क्रिटिकल कमेंट या नोट लिखा जाता है, तो नोट में देख लीजिए कि the owner of the land will think that stopping the journey by the poet would be unnatural, यानी जो ऑनर है उस लैंड का, उस भूमि का जो ऑनर है, मालिक जो है, वो ये बात को सोचेगा कि स्टॉपिंग the journey यानी यात्रा रोक देना बाय the poet, poet के द्वारा वुड बी अननेचुरल यानी अप्राकृतिक होगा। तो अब आइए दोस्तों नेक्स्ट स्टेंजा देखते हैं, इंपॉर्टेंट स्टेंजा कौन सा स्टेंजा है और इसमें क्या चीज़ बताया गया है। तो ये देखिए स्टेंजा है, he gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake, the only other sound the sweep of easy wind and downy flake. जी हाँ, ये स्टेंजा दिया गया है, ये स्टेंजा आपके एग्जाम में आ सकता है, तो देख लीजिए ये स्टेंजा किस पोएम से है और इसके कंपोजर कौन है। तो रेफरेंस में देखिए लिखा हुआ कि these are the opening lines, वही बात पुरानी दोहराई गई है। Of the poem stopping by woods on a snowy evening, यानी उसी कविता से ली गई है stopping by woods on a snowy evening, ये ओपनिंग लाइन है उसकी, composed by Robert Frost, Robert Frost द्वारा रचित। पीछे के जो रेफरेंस आपको समझाए गए वही चीज़ ये है। कॉन्टेक्स्ट में भी वही बातें लिखी होंगी। The poet is a traveller, एक यात्री है, कवि एक यात्री है, who goes on a journey, जो अपनी यात्रा पर जाता है, ऑन हॉर्स बैक यानी घोड़े की सवारी करके। He is allured, allured to see the beauty of nature, यानी प्रकृति की सुंदरता को देख करके वो थोड़ा भ्रमित होता है, थोड़ा आकर्षित होता है। And wants to suspend his journey for some time, और कुछ समय के लिए अपनी यात्रा को रोक देना चाहता है। लेकिन अब explanation में देखिए कि explanation उसका अलग रहेगा, उस लाइन का जो अर्थ रहेगा उसी को एक्सप्लेन करके लिखा जाता है जाता है। तो explanation में देखिए क्या लिखा हुआ है कि the horse reads the mind of his master. जी हाँ, हार्स क्या करता है, घोड़ा क्या करता है, अपने जो उसका मास्टर है, जो स्वामी है, अर्थात पोएट जो उसके ऊपर सवार है, तो उसके मन को वो समझ लेता है, उसके दिमाग को रीड कर लेता है। Who is willing to stop his journey, जो मतलब ये इच्छा रखता है अपनी यात्रा रोकने के लिए, अर्थात घोड़ा ये समझ जाता है कि उसका स्वामी जो है वो अपनी यात्रा रोकना चाहता है। To confirm this the horse, यानी ये बात कन्फर्म करने के लिए हार्स क्या करता है, गिव्स अ जर्क, एक झटका देता है, to neck to know the mind of his master, यानी अपने गले को झटकता है एक बार क्या करने के लिए, अपने स्वामी का अर्थात अपने मास्टर का मन, उसके मन को, उसके दिमाग को जानने के लिए ऐसा करता है। Whether he is making mistake to suspend his journey, कि वो जो अपने मतलब यात्रा को रोकना चाहता है वो एक मिस्टेक, एक गलती करना कर रहा है, अपनी यात्रा को रोक करके गलती कर रहा है। The poet describe the situation, जो पोएट है इस बात मतलब इस परिस्थिति को डिस्क्राइब करता है, वर्णन करता है उसका, that there is total silence everywhere, कि वहाँ पर सारे तरफ क्या था, एकदम से बहुत ज़्यादा शांति थी। Only the sound of the fall of snow flakes, अर्थात जो बर्फ़ के गुच्छे गिर रहे थे तो केवल वो बर्फ़ के गुच्छों की आवाज़ ही सुनाई पड़ती थी। Only the sound of the fall of, यानी केवल वही साउंड सुनाई पड़ती थी किस चीज़ का, फॉल गिरने की, ऑफ स्नो फ्लेक्स अर्थात बर्फ़ के गुच्छों की, आर बीइंग हर्ड जो सुनाई पड़ती थी। तो ये दोस्तों दूसरा स्टेंजा आपका क्लियर हो गया। ये इंपॉर्टेंट स्टेंजा है, इसको आप पढ़ लीजिए, देखिए और आपको समझ में आ जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टेंजा कौन सा इंपॉर्टेंट स्टेंजा है जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये स्टेंजा देख लीजिए दोस्तों। आगे, the woods are, the woods are lovely dark and deep, but I have promise to keep and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. जी हाँ, ये स्टेंजा दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेंजा है, इसको ज़रूर आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। इसको एक बार, एक बार, दो बार, चार बार, जब तक आपको क्लियर समझ ना आ जाए तब तक इसको आप वीडियो को देख लीजिएगा। ये स्टेंजा बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए, तो इसको ज़रूर देखेंगे आप लोग। तो आइए इसका रेफरेंस, रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट वही सेम रहता, यानी उसी कविता का है ये, उसी पोएम का है, तो लगभग सेम ही रहेगा। देख लीजिए, ये भी लिखा हुआ है कि these are the opening lines of the poem, यानी ये लाइंस जो हैं ये ओपनिंग शुरुआती लाइन है कविता की। Stopping by woods on a snowy evening, यानी stopping by woods on a snowy evening ये पोएम का नाम है, उसकी ये शुरुआती लाइन है। कंपोज बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट, यानी रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी द्वारा रचित। कॉन्टेक्स्ट में देखिए, the poet the poet traveller, यानी कवि जो है, यात्री जो यात्री कवि है वो क्या है, who is willing to break his journey, जो अपनी यात्रा को रोक देना, तोड़ना चाहता है, अब्रप्टली अचानक, चेंज his mind, कि उसका माइंड अचानक बदल जाता है। He is remind of the purpose, जी हाँ इसका प्रसंग थोड़ा चेंज है, इसको देख लीजिए कि ही इज रिमाइंडेड, वो इस बात को याद करता है अपने मन में कि of the purpose, of the purpose यानी उस उद्देश्य को याद करता है, for which he is, he has come on earth, कि जिस उद्देश्य से वो पृथ्वी पर आया है, अर्थात जिस उद्देश्य से उसका जन्म हुआ है, उसके बारे में वो याद करता है। अब explanation में देखिए दोस्तों कि इसके explanation में क्या लिखा गया है।
In these lines Robert Frost says, यानी इन लाइनों में रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो कवि हैं वो कहते हैं, क्या कहते हैं कि that he is attracted by the beauty of the landscape, यानी भूप्रदेश से वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं। Yet he will not break his journey, फिर भी वो अपनी यात्रा को नहीं तोड़ेंगे। यानी बहुत ज़्यादा आकर्षित होने के बावजूद उस जो भूप्रदेश है, लैंडस्केप जो है, जो वहाँ की लैंड की ब्यूटी जो है, उस सुंदरता से बहुत ज़्यादा वो अट्रैक्ट होने के बावजूद भी अपनी यात्रा को नहीं तोड़ेंगे। आल्दो यद्यप the frost is dark and deep, यानी बहुत ज़्यादा वो भ्रम और ग-, मतलब मानसिक मनोदशा, मतलब गहरी मनोदशा में पहुँचते हैं। It has much to allurement for him, वहाँ उनके ज़्यादा मतलब वहाँ पर ये बातें जो हैं वो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा लुभावनी होती हैं या भ्रमित करने वाली होती हैं। Yet he has more duties to perform, लेकिन फिर भी उनको क्या है कि बहुत जो अपना उनका महत्वपूर्ण कर्तव्य है उस कर्तव्य को उन्हें निभाना है। He will fulfil his great task for which he is born on this earth, यानी वो उस महान ग्रेट टास्क जो महान कार्य उनको मिला हुआ है जिसके लिए उनका जन्म हुआ है, for which he is born on the earth, यानी इस पृथ्वी पर जिसके लिए उनका जन्म हुआ है, तो उसको वो जरूर पूरा करेंगे, will fulfil अर्थात जरूर पूरा करेंगे। So before he finished his journey, इसलिए अपनी यात्रा समाप्त करने से पहले, एंड गोज टू स्लीप, और सोने जाने से पहले, ही to performs many important duties, उन्हें बहुत सारे कर्तव्य करने हैं। आगे देखिए दोस्तों, नेक्स्ट स्टेंजा, ये स्टेंजा आपका क्लियर हो गया। अब अगला स्टेंजा देखते हैं कि my little hearts must think it queer to stop without a farm house here, between the woods and frozen lake, the darkest eve-, हाँ, डार्केस्ट इवनिंग ऑफ the year, यहाँ इवनिंग लिखा होना चाहिए, darkest evening of the year. तो देखिए रेफरेंस में देखिए कि अब इसका रेफरेंस कैसे लिखेंगे। रेफरेंस वही, चूंकि उसी पोएम से लिया गया है तो रेफरेंस आपका वही रहेगा, संदर्भ वही रहेगा। There are the opening lines of the poem stopping by woods on a snowy evening, यानी ये लाइनें जो हैं वो इस पोएम की stopping by woods on a snowy evening, इस लाइन पोएम की ये शुरुआती लाइनें हैं। Compose by Robert Frost, Robert Frost ji द्वारा कंपोज किया गया है इस कविता को, उनके द्वारा इसकी रचना की गई है। कॉन्टेक्स्ट में देख लीजिए कि क्या है इसमें, किस चीज़ क्या प्रसंग दिया गया है कि the poet is a traveller, यानी एक यात्री है, who goes on his journey, जो अपनी यात्रा पर जाता है, ऑन हॉर्स बैक, यानी वही बात घोड़े की सवारी करके। He is alert to see the beauty of nature, प्रकृति की सुंदरता को देख करके वो भ्रम में पड़ जाता है या आकर्षित हो जाता है। And wants to suspend his journey for some time, और कुछ समय के लिए अपनी यात्रा को सस्पेंड कर देना चाहता है, रोक देना चाहता है। तो इसका explanation अब आप देखेंगे दोस्तों। Explanation में क्या चीज़ दिया गया कि the poet traveller, जो पोएट यात्री है, यात्री पोएट क्या करता है, Thinks into his mind, अपने मन में विचार करता है, सोचता है इस बात को कि that will be unnatural for horse, यानी हॉर्स के लिए एक अप्राकृतिक या अच्छी बात नहीं होगी, टू स्टॉप दियर, कि उसको वहाँ पर रोक देना, where there is no place for rest, कि जहाँ पर आराम करने का स्थान ना हो। यानी इस, इस कविता, इस स्टेंजा में पोएट इस बात पर विचार करता है कि घोड़े को अगर किसी इस जगह पर रोक दिया जाए जहाँ पर उसके आराम करने की जगह ना हो तो ये उसके लिए अच्छा नहीं होगा, एक अननेचुरल बात होगी। तो आगे देखिए कि द पो-, हाँ, the poet looks at the cold lake, यानी पोएट जो है वो देखता है क्या, ठंडी झील को देखता है, एंड द डीप फॉरेस्ट, और गहरे जंगल को देखता है। द सीजन इज कोल्ड, यानी मौसम ठंड था। इट इज़ ठंड है। It is the time of evening, यानी शाम का समय है। When night is approaching swiftly, कि धीरे धीरे रात जहाँ पर आ रही है, आती हुई दिख रही है। The forest is lonely and dark, यानी जंगल एकदम अकेला और अंधेरा है। अर्थात इस पोएम का आपका explanation हो गया, इस स्टेंजा का explanation हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट स्टेंजा थे जो stopping by woods on a snowy evening इस पोएम से लिए गए थे। रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी द्वारा ये रचित हैं, उसके द्वारा इनको कंपोज किया गया है। तो इनको दोस्तों देख लीजिएगा, चूँकि परीक्षाएँ आपकी चल ही रही हैं, तो अगर जिन स्टूडेंट्स की परीक्षा नहीं हुई है वो इस वीडियो को देख लेंगे, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। और एक बात और दोस्तों कि जिन स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम हो जाए वो आप वो अपना पेपर जो है वो पेपर आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर दीजिए, जिससे उसका सलूशन करवा दिया जाए, आप लोग समझ भी जाएं उसको। और उसके बाद आने वाले स्टूडेंट्स जो हैं, जो नेक्स्ट इस साल आपके ईयर में पहुंचेंगे, थर्ड ईयर में, उनके लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाएगा थोड़ा। तो दोस्तों आप लोग इस बात का ध्यान रखेंगे कि आप चैनल के डिस्क्रिप्शन में जा कर के मेरा व्हाट्सएप नंबर वहाँ पर दिया गया है, उस पर आप अपने पेपर को सेंड कर सक-, कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद।